तो दोस्तों, jan aadhar को लेके आप सबके लिए एक लेटेस्ट अपडेट आया है और अपडेट है ई-केवाईसी को लेके। यदि आपके jan aadhar की ई-केवाईसी गलत हो चुकी है तो अब आप अपने jan aadhar की ई-केवाईसी को अपडेट कर सकते हैं। जी हां, कैसे अपडेट करना है पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको बताऊंगा, मेरे साथ वो आप बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि थोड़े दिन पहले अपने राजस्थान में जन आधार कार्ड की ई-केवाईसी को लेकर एक बड़ा अपडेट किया गया था कि अब प्रत्येक परिवार को अपने jan aadhar की ई-केवाईसी करवाना कंपलसरी होगा। अगर आप ये ई-केवाईसी नहीं करवाते हैं तो आप किसी भी सरकारी योजना का लाभ उठा नहीं सकते और ना ही आप अपने jan aadhar में किसी प्रकार का अपडेट या संशोधन कर सकते। अब जैसे ही अपडेट आया उसके बारे में मैंने भी आपको जानकारी थी और लगातार यहाँ पे काफी सारे साथियों के द्वारा है अपने jan aadhar की ई-केवाईसी है वो करवाई भी गई, लेकिन जल्दबाजी में हड़बड़ी हड़बड़ी के अंदर है वो करवा दी, ध्यान नहीं दिया। और जब भैया उन्होंने kyc करवाई तो भैया उनका jan aadhar का डेटा ही गलत हो गया, क्योंकि ये जो ई-केवाईसी है वो आधार कार्ड के जरिए हो रही थी। तो आपके आधार कार्ड में जो डेटा था वो उठ के यहाँ पे जन आधार कार्ड में अपडेट हो गया और अपडेट होने के बाद भी भैया पहले जिन योजनाओं का लाभ मिल रहा था वो सारा का सारा बंद हो गया। लेकिन अब आपको यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है। यदि आपके jan aadhar की ई-केवाईसी वो गलत हो चुकी है तो अब आप इसको अपडेट कर सकते हैं। जी हां, अपडेट करने का ऑप्शन है संबंधित डिपार्टमेंट के द्वारा वो दे दिया गया। अब यहां पे आपको ई-केवाईसी अपडेट कैसे करना है उससे पहले खास जानकारी मैं आपको फिर से बताना चाहूंगा। देखिए, यदि आपके jan aadhar की ई-केवाईसी में पहले डेटा गलत था तो उस डेटा को आपको अपडेट करना है। और डेटा कैसे अपडेट होगा? आपके आधार कार्ड में अपडेट होगा। तो पहले आप अपने आधार कार्ड में अपना नाम है, माता पिता का नाम है, अपना एड्रेस है, अपना डीओबी है, अपने मोबाइल नंबर है, अगैरह वगैरह सब कुछ है वो चेक कर लीजिएगा। अगर कहीं पर भी आपको ऐसा लग रहा है कि भैया ये गलत है तो भैया सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड अपडेट करवाना चाहिए। और आधार कार्ड में अपडेट करवाने के लिए संबंधित जो आधार का सेंटर है उस पर आपको विजिट करना पड़ेगा। जी हां, खुद नहीं कर सकते, लेकिन jan aadhar की ई-केवाईसी है आप खुद कर सकते हो, किसी ई मित्र वाले के पास आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। मान लेते हैं कि दोस्तों यहां पे आपने अपना जन आधार कार्ड अपडेट करवा लिया। एक बात तो और बताऊं आपको यहां पे कि आधार कार्ड को अपडेट कराने के बाद उसका स्टेटस है वो जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि देखने में ऐसा आया है कि कुछ साथियों ने आधार कार्ड को अपडेट करवा दिया तो वो मन ही मन खुशी खुशी ये सोच रहे हैं कि यार मेरा तो आधार कार्ड अपडेट हो गया। नहीं नहीं नहीं, कई बार आपके आधार के अपडेट को है आधार अथॉरिटी के द्वारा रिजेक्ट भी कर दिया जाता है। तो आपको यहां पे आधार अपडेट को लेकर जो स्लिप दी जाती है उस पे जो नंबर होता है इसकी मदद से आप अपने आधार का स्टेटस है वो चेक कीजिएगा।
अगर स्टेटस में यहाँ पे वेरीफाई लिखा हुआ आता है कि आपका आधार है वो अपडेट कर दिया गया है, उसके बाद आपको यहाँ पे jan aadhar की ई-केवाईसी करनी। और ई-केवाईसी मर्जी आपकी है, दो तरीके हैं, या तो आप ई मित्र वालों के पास जाओ या फिर खुद आप अपने sso id से करो। और मैं आपको कहना चाहूंगा कि खुद ही कर लो अपनी sso id से, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। नहीं पता है तो इसके लिए भी हमारी अलग से वीडियो है, सभी इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा। अब ई-केवाईसी को अपडेट कैसे करना है, मैं यहाँ पे sso id के द्वारा आपको ये प्रोसेस बता रहा हूं। सबसे पहले आपको अपने sso id के अंदर लॉगिन करना है और उसके बाद आपको jan aadhar की जो एप्लीकेशन है उसको आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कीजिएगा। उसके बाद jan aadhar ekyc का एक और ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिएगा। पहले यहाँ पे अपने आधार से है इसको वेरीफाई कर दीजिएगा। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको ई-केवाईसी वो नजर आएगी। अब आपने यदि अपने परिवार के किसी भी सदस्य की ई-केवाईसी पहले कर दी है तो उस सदस्य के नाम के आगे आपको यहाँ पे देखिए अपडेट का ऑप्शन है वो मिल जाएगा और क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद फाइनल इसे सबमिट कीजिएगा और फाइनल सबमिट करने के बाद यहाँ पे आपके आधार का डेटा उठ के है आपके jan aadhar में अपडेट हो जाएगा। अगर ये तुरंत अपडेट नहीं होता है तो आप टेंशन मत लीजिएगा, अगले दो चार दिन में या पांच सात दिन में ही ये अपडेट हो जाएगा। बस प्रोसेस यही है, इसी प्रोसेस से आपको गुजरना है। आशा रखता हूं कि इतनी बात आप जरूर समझ गए होंगे। अब ई-केवाईसी को लेके यदि आपके और कोई सवाल है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा और आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।